Welcome to Robinhood Classes. Today we are going to learn and discuss one more topic for the post of accounts and panchayat that is from science biology से। जैसे कि आपको पता ही होगा biology का मतलब होता है biology डील्स और स्टडी ऑफ स्टडी करती है स्टडी ऑफ ऑल लाइफ और लिविंग मैटर्स, जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म उनके बारे में स्टडी करती है। और जो फादर ऑफ biology थे वो एरिस्टोटल थे। तो जो आपका जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो science biology से है। हमने इसी वीडियो में, एक ही वीडियो में biology के चारों टॉपिक कवर कर लिए हैं, जैसे कि इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस के बारे में, important facts about human body parts और nutrition के बारे में और डिजीज़ के बारे में। तो हमने इसी वीडियो में सारा कवर किया हुआ है। आप स्टार्टिंग से एंड तक देखते रहिए, आपके सारे ऑब्जेक्टिव लगभग क्लियर हो जाएंगे, आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी। देखते रहिए प्लीज़।
I have you.
तो welcome guys, आज का जो हम सबसे पहले लेते हैं biology से important inventionsandtheir inventors. क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस हुई थी और कौन कौन से inventors थे, साथ में कुछ tricks भी लेंगे जिससे आपको हेल्प हो जाएगी और आप खुद भी वो इस्तेमाल कर पाएंगे। देखते रहते हैं। सबसे पहले देखते हैं क्या है। तो इंपॉर्टेंट इन्वेंशन में सबसे पहले हम शुरू करते हैं और डिस्कवरर, एक साइड इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस हैं और दूसरी साइड डिस्कवरर इन्वेंटर कौन थे। सबसे पहले है सिस्ट-, सिस्टमिक सर्कुलेशन ऑफ ब्लड किसने किया था, वो विलियम हार्वी ने किया था। ऑब्जर्वेशन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये किसने किया था, एंटीनो वन लुक वैंक हुक ने। और सेक्स हार्मोन्स किया था ह्यूग सितनैक ने। सिंपल माइक्रोस्कोप किया था एंटोन वन ल्यूक वॉकहुक ने। स्टेथोस्कोप किया था रेने लेकनेक। फर्स्ट टेस्ट ट्यूब बेबी वो रॉबर्ट एडवर्ड और पैट्रिक स्टिटपॉट स्टेपटॉय ने किया था। इसके बाद जो वैक्सीनेशन है वो किया था एडवर्ड जेनर ने। फिर विटामिन के जो डिस्कवरी की थी वो थी कैसमिर फंक ने। फिर सीटी स्कैन किया था गॉडफ्री हॉन्सफील्ड एंड एलन कॉर्कमैक ने। फिर डीएनए किया था रोसलैंड और फ्रैंकलिन एंड मॉर्सी विल्किंस ने। फिर डीएनए स्ट्रक्चर किया था James Watson and Francis Crick ने, ये आ सकता है इंपॉर्टेंट। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की थी एलिक जेफरी ने। फिर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम किया था ईसीजी जो हम कराते हैं वो विलियम एंथोवेन ने किया था। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दी थी आर एच विटकर ने। इसी तरीके से आगे देखते हैं हम, जेनेटिक ड्रिफ्ट दिया था, ये दिया था एस वॉल राइट ने। फादर ऑफ हार्ट ट्रांसप्लांटेशन कहा जाता है नॉर्मन शूमैन को। हार्ट ट्रांसप्लांटेशन फर्स्ट परफॉर्म किया था क्रिस्टन बर्नार्ड ने। फिर हार्मोन दिया था विलियम बेलिस ने। इंसुलिन दिया था Frederick Banting and Charles H Best. Guys ये जो आपको देख रहे हैं आप प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लिख लीजिए नोटबुक पर या स्क्रीनशॉट उठा लीजिए। फिर, आ, फिर मलेरिया पैरासाइट दिया था चार्लिस लुइस एल्फोंस लेवरिन ने। फिर magnetic resonance imaging, imaging MRI दिया था डामाडियन ने।
इसके बाद हम इसकी tricks भी पढ़ेंगे। फिर open heart surgery doctor Daniel Hale Williams and doctor Daniel Williamson ने, पेंसिलिन दिया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, polio vaccine Jonas Salk and and team ने, फिर R H factor in human blood दिया था, वो दिया था अलेक्जेंडर एस वाइनर और कार्ल लैंडस्टर ने। इसी तरीके से कैंसर दिया था हिपोक्रेट्स ने। फिर आगे देखते हैं, एस्प्रिन दिया था फेलिक्स डिस्कवर किया था Felix O H Hoffmann and Bayer in Germany में। फिर जर्विक सेवन फर्स्ट आर्टिफिशियल हार्ट ये दिया था William Johann Kolff and Robert Chick ने। फिर आर्थ्रेक्स वैक्सीन ये पाश्चर ने दिया था। एम्बोबी ये अगस्ट जॉन रोसल वॉन रोसनहोफ ने दिया था। Oxygen in respiration and photosynthesis दिया था जोसेफ पेरिसली ने, एंटोनी ने, लुइस जैन ईगन होश ने। फिर एनिमल एनेस्थेसिया दिया था लोगी गैल्विन ने। सेल रॉबर्ट हुक पता ही होगा, सेल थ्योरी सिस्टिन एंड शावेन ने दिया था। फिर क्रोमोसोम्स होमी मिस्टर ने दिया था। क्रोमोप्लास्ट दिया था शीफरमेर ने। मीटोकॉन्ड्रिया दिया था कोलिकर ने। न्यूक्लियस रॉबर्ट ब्राउन ने। आ, फिर इसी तरीके से न्यूक्लियोप्लाज्मा दिया था स्ट्रेस स्टार्स बर्गर ने। फिर एंजाइम्स ये एंसलिम पाइन ने दिया था। आगे देखते हैं, म्यूटोटियंस दिया था Thomas Hart Morgan and Lilian Vaughan Morgan ने। फिर virus Dmitri Ivanovsky sky and Martinus Beijerinck ने दिया था। तो गाइज ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट है। तो अब एक कुछ tricks देख लेते हैं इनको याद करने की, आपको कैसे याद करना है। जैसे कि सम tricks, पोलियो ड्रॉप किसने दिया था, वो दिया था एल्बर्ट सैबिन ने दिया था। तो अब एल्बर्ट सैबिन को कैसे याद रखा जाए पोलियो ड्रॉप के साथ, हम एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि एल्बर्ट सैबिन की स्पेलिंग है S A B I N, Sabin. तो आप बिन से याद रखेंगे। क्या होता है जब पोलियो पिलाने जाते हैं बच्चों को, हम क्या करते हैं पोलियो पिला के वो चीज़ हम वो डस्टबिन में फेंक देते हैं। तो आप बिन को याद रखेंगे डस्टबिन से, ड्रॉप पिला के डस्टबिन में डाला, तो आप बिन याद रखेंगे। जब भी पोलियो पिलाया तो आपने कहाँ फेंका, डस्टबिन में, तो बिन याद रखेंगे उससे। जब भी आपको पोलियो ड्रॉप का अगर आ गया तो बिन। तो अगर आपको एल्बर्ट याद रखना है तो जैसे कि जब भी आप ड्रॉप पोलियो ड्रॉप पिलाने जाते हैं, पुलिस अलर्ट होती है पोलियो ड्रॉप स्टेशन के पास कि कोई बच्चा ना चोरी करके ले जाए, तो अलर्ट, अलर्ट से याद रखेंगे, alert A L, Albert Sabin, बिन अल, ठीक है, ठीक है गाइज, ये थी पहली ट्रिक। आगे देख लेते हैं, पोलियो ड्रॉप दिया था एल्बर्ट सैबिन ने। दूसरी ट्रिक देखते हैं, वैक्सीनेशन और इनकलकेशन ऑफ स्मॉल पॉक्स, ये किसने डिस्कवर किया था, ये किया था एडवर्ड जेनर ने। अब vaccination and inculcation of small pox Edward Jenner ने, इसको कैसे याद रखा जाए। अब वैक्सीनेशन, जैसे कि हम वैक्सीन कराने कहाँ जाते हैं, हम हॉस्पिटल के वार्ड में लगाते हैं वैक्सीन, तो आप इसी तरीके से याद रखिएगा एडवर्ड जेनर, तो वार्ड का आएगा हम वार्ड में जाते हैं तो इसी तरीके से याद रखिएगा, वो एडवर्ड और वार्ड में जाते हैं वैक्सीन लगाने। वैक्सीन कहाँ लगते हैं? हॉस्पिटल के वार्ड में, तो वार्ड से याद रखेंगे हम वैक्सीन। तो स्मॉल पॉक्स अगर आ गया तो स्मॉल पॉक्स कैसे याद रखोगे? हम वार्ड के, वार्ड का जो रूम था वो बहुत स्मॉल था, इसलिए आप याद रखोगे स्मॉल पॉक्स का अगर आ गया तो वो वार्ड याद रखेंगे हम, स्मॉल पॉक्स वार्ड। तो वैक्सीनिंग का उसने एडवर्ड जेनर ने दिया। तो ये कुछ tricks हैं, ऐसे आप अपनी बना सकते हैं और हम और वीडियोज़ डालेंगे ऐसी tricks लेकर, आप प्लीज़ बने रहिए। आगे देखते हैं इसका, आप देखते हैं जो दूसरा है सम factsabouthumanbody, वो भी देख लेते हैं। जैसे कि नंबर ऑफ बोन्स कितनी है हमारे अंदर, 206 हड्डियाँ हैं हमारे अंदर। नंबर ऑफ किडनीज 2, नंबर ऑफ मिल्क टीथ 20 होते हैं, number of ribs 24, 12 pair, number of chambers in the heart 4, 4 chambers होते हैं हार्ट में। लार्जेस्ट एंड लॉन्गेस्ट एटरी ऑट्रा होता है। नॉर्मल ब्लड प्रेशर 120 से 80 तक होता है। पीएच ऑफ ब्लड 7.35 टू 7.45 होता है। अच्छा, number of bones in newborn baby 300। अब आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, जैसे कि आप बोल रहे होंगे ऐसे तो 206 बड़ी होती हैं हड्डियाँ होती हैं हमारे अंदर, तो बच्चों को 300 कैसे होती हैं? तो ये गाइस स्टार्टिंग में 300 ही होता है, उसके बाद ये क्या हो जाता है, छोट मिक्स होकर ये क्या बन जाती है, टोटल 206 हो जाती है। स्टार्टिंग में 300 ही होती है, फिर वो जुड़कर 206 बन जाती हैं। फिर नंबर ऑफ फैलोपियन ट्यूब्स 2 होती हैं, number of vertebrae in spine 33 होते हैं, number of vertebrae in neck 7 होती हैं, number of bones in face 14 होती हैं, number of bones in skull 22 bones held together by sutures. अच्छा, number of bones in chest 25 होती है, number of bones in arm 6 होती है, number of bones in human foot 33 होती है, number of muscle in human body 639। Smallest bone in the body objective आ सकता है, स्टेप्स कहा जाता है स्मॉलेस्ट बोन जो आपको कान के पास होती है, स्टेप्स। इसी तरीके से देखते हैं total number of organs in human body 79, number of bones in each wrist 8, number of bones in hand 27, number of bones in each human ear 3, number of muscle in human arm 72, largest organ in body objective आ सकता है, स्किन कहा जाता है लार्जेस्ट ऑर्गन ऑफ द बॉडी। अच्छा, लार्जेस्ट ग्लैंड होता है लीवर, लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन होता है liver, number of sense organ 5 senses होते हैं, स्मॉलेस्ट सेल ब्लड सेल को कहा जाता है, biggest cell egg cell ovum को कहा जाता है। गाइस आप पेन कॉपी पकड़िए और ये लिखते रहिए। लार्जेस्ट एक्सटर्नल ऑर्गन होता है स्किन, स्मॉलेस्ट बोन होती है स्टेप्स। अच्छा, फर्स्ट ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन होता है हार्ट था। अच्छा, average length of small intestine 7 metre होती है, average length of large intestine 1.5 metre होती है। Average weight of newborn baby होता है 2.6 K G, plus, plus pulse rate in 1 minute होता है 72 times. Body temperature 36.9 degree 90 degree Celsius 98.4 Fahrenheit. Average blood volume होती है 4.5 litres. Average life on RBC 120। Pregnancy period होता है 280 डेज़ का। Largest endocrine gland thyroid, largest endocrine gland आया अगर आए तो थायराइड है। तो लार्जेस्ट ग्लैंड हमने पीछे लीवर देखा, ऑर्गन। अच्छा, ग्लैंड। लार्जेस्ट लिम्फैटिक ऑर्गन सिप्लिन होता है।
Largest cell nerve cell, largest plant a part of the brain cerebrum, oldest part of brain cerebellum, largest and strongest bone femur. याद रखिएगा गाइस, लार्जेस्ट बोन होती है हमारी फीमर की और स्ट्रॉन्गेस्ट भी यही होती है। Weight of liver 1.6 kg, 3.5 pounds. Smallest muscle होती है stapedius, middle ear. Heaviest organ in body liver. Number of chromosomes in human cell 46, 23 pairs. Smallest organ in human body pineal gland. Largest muscle buttock. Number of muscle in in the hand 34. The longest muscle in st- sartorius muscle in the uh, in the thigh thigh होती है। Longest single nerve in the sciatic nerve in the thigh. अच्छा, largest vein in the body होता है inferior vena cava. Largest vein in the body great saphenous vein. Thinnest and smallest uh, uh, blood vessel cap uh, capillaries. Smallest vein in the body venules. Number of muscle that holds the eyeball in place 6. Number of uh, capillaries in the body 300 millions. Volume of blood in an adult human body कितना होता है? 5.6 लीटर होता है। The heart beats 35 million times in a year. During an average lifetime, the human heart will beat more than 2.5 billion times. If an uh, artery, uh, arteries, veins and capillaries of the human circulation system were laid end to end, the total length would be 6,000 miles and uh, a 10000 kilometers, that nearly two and a half times around the earth. Human hair grows about 1 एक एक चार inch, about 6 millimeters every month, and keeps on growing for about 6 years. The hair then falls out of the another uh, grows its you know, place. The fastest growing hair in the human body is the facial hair, beard. जो फास्टेस्ट होता है वो दाढ़ी का होता है। Women heart beat faster than man. जो लड़कियों की हार्ट बीट होती है वो ज़्यादा बीट करती है देन इंसानों से, uh, uh, आदमियों से। The strongest organ in our body is tongue. ज़बान हमारी स्ट्रॉन्गेस्ट, जो टंग होती है हमारी स्ट्रॉन्गेस्ट ऑर्गन होता है हमारी बॉडी का। The female left breast is larger than the right. जो फीमेल की लेफ्ट ब्रेस्ट होती है वो लार्जर होती है। Women blink twice as much as man. औरतें जो होती हैं ट्वाइस ब्लिंक करती है as much as man. The average person blinks around तेरह टाइम अ मिनट, तेरह मिनट, तेरह टाइम करता है ब्लिंक एक मिनट में आइज़ को। The last sense that disconnects while dying is the sense of hearing. The first one being eye vision, followed by taste, smell and touch. A man can survive without a heart. ये थे कैरेज लिविस हैज़ प्रूवन दिस कि हार्ट के बिना भी सर्वाइव हो सकता है। Our eye stays the same size from the moment we are born until we are old age, but the ear and nose does not stop growing. ये ग्रो होते रहते हैं। Human can remember five zero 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 scents. Dogs can remember one zero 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 scents. The left lung is smaller than right. About 80% of the brain tissue is water. The brain is only 2% of our body weight but needs more oxygen than any other organ. What makes it most valuable, uh, vulnerable in case of lack of oxygen. 7 seconds without oxygen to brain will result in passing out. अगर आप 7 सेकेंड विदाउट ऑक्सीजन रहेंगे हम पास आउट हो जाएंगे। 4 minutes will result in death.
The brain can hold up one zero zero terabyte of information which is equivalent to fifteen national libraries. इतनी इन्फॉर्मेशन हम होल्ड कर सकते हैं। The brain is more active in night than in day. Brain जो होता है ज़्यादा एक्टिव नाइट में होता है देन डे में। The dream last for just two और थ्री सेकेंड, दो और तीन सेकेंड तक रहता है हमें याद। अच्छा, the life span of hair is three seven year. Some author say three to six years. The strongest muscle in the body are heart, uterus, soleus, uh, gluteus maximus and masseter. Some author say the tongue is the strongest muscle. आगे देखते हैं। अच्छा, अब आ, आ, हमारा जो नेक्स्ट पार्ट हम तीसरा करने वाले हैं, disease and their causes like bacteria, virus and pro, pro, protozoa. ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, देखते रहिए हमारे साथ। अच्छा, human disease cause by bacteria, कौन कौन से डिजीज़ जो bacteria काज करता है, जैसे कि bacteria आर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, दे आर, ये बहुत छोटे छोटे होते हैं, they are microscopic in size, बहुत छोटे माइक्रोस्कोप दिखते हैं, and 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 simple in micro morphology. Bacterias are observe in water में होते हैं, एयर और सॉइल में होते हैं। They are surviving in many different condition, ये सर्वाइव अलग अलग कंडीशन में करते हैं डिफरेंट बैक्टीरियाज। ये हार्मफुल भी होते हैं और बैक्टीरियाज आर हेल्पफुल भी होते हैं और हार्मफुल भी होते हैं हमारे लिए। हेल्पफुल किस लिए होते हैं? ये हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम इंप्रूव करते हैं और बहुत तरीके से हेल्पफुल है। अच्छा, harmful bacteria causes disease in our body by taking entry in our normal blood system. ये जो होते हैं हमारे नॉर्मल ब्लड सिस्टम में एंट्री करते हैं और एंड हार्मफुल नॉर्मल फंक्शंस में, जैसे कि they enter in body by many ways are taking contaminated food. जैसे कि हमने खाना खाया, हमारे अंदर bacteria गए, air, water, other infected animal से हमारे अंदर bacteria जाते हैं। Here some commonly observe disease, जैसे कि कॉमनली ऑब्जर्व डिजीज़ हम यहाँ पर डिजीज़ भी देखेंगे और पॉजिटिव एजेंट कौन कौन से और ट्रांसमिशन कैसे होते हैं हमारे अंदर। सबसे पहले एंथ्रेक्स बैक्लियस, इसको एंथ्रेक्सिया, ये इन्फेक्टेड एनिमल्स की वजह से हमारे अंदर ट्रांसमिट होता है। फिर आता है बोटुलिज्म, जिसे कोलेस्ट्रीडियम और बोटुलिनियम के भी कहते हैं, जिसे जो फूड और कंटेमिनेशन ऑफ वाउंड से आते हैं। फिर आता है bacillary dysentery, shigella dysentery, contaminated food और वाटर से आते हैं। अच्छा, क्लोरिया, ये आपको पता ही होगा, कंटेम फूड और वाटर से आता है। फिर क्लैमिडिया, ये भी आता है सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से आता है। फिर डाइपेट्रिया, ये डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट से। आ, फिर आता है गोनोरिया, ये सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से। फिर लिगोरोनिया डिजीज़, ये एयर वाटर से। फिर मीनिंगोला मिंगटिस, ये आता है saliva in contact of infected persons. फिनोमोकोलिया, ये आता है कॉन्टैक्ट विद इन्फेक्टेड पीपल से आता है। फिर शाइप्लिस, ये आता है सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से। टाइफॉइड फीवर कैसे होता है? ये फूड, मिल्क और कंटेमिनेटेड वाटर से होता है। आप लिखते रहिए इनको, बहुत इंपॉर्टेंट। टेंटानिस होता है इंजर्ड सरफेस से। ट्यूबरक्लोसिस आता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस एयर से। फिर वोमिंग कॉफ आता है हमारा कॉन्टैक्ट विद इन्फेक्टेड पीपल।
अच्छा, ह्यूमन डिजीज जो कॉज होते हैं virus से, virus एक जैसे कि अभी भी है corona virus, अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। Virus are obligated in intercellular parasite होते हैं। They are non cellular body, it consisting इधर डीएनए और RNA molecule enclose in coat of protein. They can be reproduce in the living host cell. अच्छा, when virus entered in the host cell and it created infection in the host, जब ये हमारे अंदर होता है ये इन्फेक्शन क्रिएट करता है एंड कॉजेज डिफरेंट डिजीज, अलग अलग diseases. Virus enter in host by many different अलग अलग तरीके से, जैसे कि ब्लड से, सलाइवा से, extra. Here are some of the most commonly use of viral diseases. जैसे कि हम इसमें डिजीज और ट्रांसमिशन देखते हैं। सबसे पहले एड्स कैसे होता है ये, जिसे जिसे हम कहते हैं एड्स को ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी virus कहते हैं, एच आई वी। ये सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से इंसान के अंदर जाता है। इस तरीके से हेपेटाइटिस कैसे जाता है, hepatitis A B C D E, ये contaminated blood and blood product से जाता है। फिर इन्फ्लुएंजा कैसे आता है हमारे अंदर, ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से आता है। रेबीज़ कैसे आता है, bite from an infected animal से आता है। फिर मिसलीज, मिसलीज virus कैसे आता है, रेस्पिरेशन और एरोसोल ट्रांसमिशन से आता है। अच्छा, फिर फिर देखते हैं हम चिकन पॉक्स कैसे आता है। चिकन पॉक्स को पैथोजन ये आता है, इसे ये डीएनए virus होता है। फिर स्मॉल पॉक्स ये भी डीएनए virus होता है। फिर पॉलीमाइलिटिस पैथोगन पोलियो virus जिसे बोलते हैं, ये आरएनए virus होता है। फिर M U M P S mumps pathogen mumps virus जो होते हैं आरएनए virus होते हैं। फिर ट्राइकोमिया ये जो होता है ये क्लैमाइडिया एंड ट्रैचमोटिस से आता है। इबोला, इसके बारे में आपने सुना होगा, also known as Ebola virus. EVD is a viral haemorrhagic fever of human other primates caused by Ebola virus से आता है। जैसे कि ये भी कोई चीज़ खाने से हमने आ जाता है उसके अंदर। इसी के से सेवर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, अच्छा सार्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये गाइस ऑब्जेक्टिव आता है ये सार्स के बारे में अगर आपने देखा हो। सारे सार्स एक वायरल रेस्पिरेटरी डिजीज़ है, zoonotic origin that surface in the early 2000 caused by severe acute respiratory syndrome. जैसे कि फिर आता है corona virus, corona SARS CoV and SARS-CoV-1, the first identified strain of the SARS corona, uh, coronavirus species serve acute respiratory syndrome related coronavirus. The syndrome caused दो सौ दो हज़ार दो हज़ार चार सार्स आउटब्रेक इसने किया हुआ था। In the late 2017, Chinese scientists traced the virus through the uh, intermediary of Asian plum civet to cave dwelling uh, horseshoe bats in Yunnan province. SARS was relatively rare disease at the end of the epidemic in June 2003. The, uh, the incidence of 8422 cases were case of fatality rate of 18%. No cases of SARS-CoV has been reported worldwide since 2004. In 2009, a related virus strain, जैसे कि covid-19, subacute respiratory syndrome coronavirus 2 SARS-CoV-2 was discovered. The new strain caused covid-19 disease which brought about the covid-19 pandemic, जो अभी भी चल रहा है।
अच्छा, human disease cause by protozo protozoan, जैसे कि protozoan are unicellular eukaryotic organism, they are free living और parasitic organism. Several protozoan species infect human and inhabit the body as a P B parasite और commercial commensalism. Some, some species causes human disease, जैसे कि these disease are observe in warmer climate, warmer climate में होते हैं। They require intermediate host like mosquito, जैसे कि मॉस्किटो को काटने से आपके अंदर वो घुस जाता है तो और आपको इन्फेक्ट कर लेता है। जैसे कि देखते हैं इसमें कौन कौन से आते हैं प्रोटोजोनिया डिजीज़ कौन कौन से होते हैं, जैसे कि एमोबाइसिस, एमोबाइसिस जो होता है ये फूड वाटर से होता है। फिर अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस ये टेस्टी फ्लाई से होती है। अमेरिकन स्लीपिंग सिकनेस ये ट्राइडोमिड बग से होता है। फिर आता है ब्लेंटला डाइसाई, ये होता है वाटर फूड से। फिर आता है गेरेडाइसाई, ये कॉन्टैक्ट वाटर से। फिर मलेरिया जैसे कि पता ही है आपको मॉस्किटो से होता है। तो आपको गाइज याद रखना है, अगर आपको आएगा प्रोटोजोनिया, प्रोटोजोन तो ये मॉस्किटो आता है कि नहीं इसमें, तो मॉस्किटो आ सकता है। फिर आता है लिशमैनिशिस, ये होता है सैंड फ्लाई से। फिर आता है टेक टेकमोनोशियस, ये आता है सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से। अच्छा, human disease cause by flat worms and round worm, ये जो वॉर्म्स होते हैं इनसे कौन कौन, जैसे flat worm round worms are invertebrate animals. ये जो इनवर्टिब्रेट्स एनिमल्स मतलब जिनकी बैकबोन नहीं होती है, ये भी जैसे कि flat worm is more form of playa platyhelminthes, round worm is form of playa aschelminthes, they are parasite and live inside the host. ये हमारे अंदर भी आ सकते हैं। Some common disease are like, जैसे कि इनसे क्या क्या डिजीज़ होते हैं, जैसे कि बीफ टेप वॉर्म डिजीज़ होता है इससे, जैसे कि बीफ कंजप्शन से होता है। ब्लड ब्लड फ्लूक डिजीज़ होता है किससे, लीवर लंग्स की तरफ चले जाता है वाटर कॉन्टैक्ट से। आई वॉन डिजीज़ होता है जैसे कि डेयर फ्लाइज और हॉर्स फ्लाइज से होता है। फिर डॉर्फ टेप वॉर्म डिजीज़ होता है इससे इंटेस्टाइन पे अटैक, फूड कॉन्टैक्ट। फिर फ्लेरिसिस वेसल मॉस्किटो से। हुक वॉर्म डिजीज़ होता है इंटेस्टाइन से, contact with vegetation. Intestinal fluke disease होता है कंजप्शन ऑफ वाटर से। पोक पोक खाने से होता है, pork consumption. Pork tape worm disease होता है पोक खाने से। पिंक वॉर्म डिजीज़ होता है इंटेस्टाइन कॉन्टैक्ट फूड से। फिर राउंड वॉर्म डिजीज़ होता है लंग्स वाटर फूड टेक्नियोसिस होता है मसल इंटेस्टाइन आई पोक खाने से। फिर वेम्पॉर्म डिजीज़ होता है वाटर फूड से। तो गाइज ये सारे जो भी डिजीज़ मैंने आपको बताए बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें से ऑब्जेक्टिव आता ही आता है। आप प्लीज़ इन डिजीज़ को याद कर लीजिए और लिख के रखिए। अब जो हमारा नेक्स्ट जो हमारा फोर्थ टॉपिक है बायो से, वो है हमारा जो टॉपिक है वो है nutrition in plant and animals. Nutrition देख लेते हैं nutrition के बारे में। Guys all living things need, जो भी लिविंग थिंग है ना, यानी कि हम जानवर सबको nutrition की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि nutrition हमें जो होता है वो एनर्जी देता है और न्यूट्रिएंट्स देता है। तो देखते हैं अब nutrition nutrition इन एनिमल्स क्या होता है, एनिमल्स कैसे खाना खाते हैं जो और एनर्जी लेते हैं।
तो, तो, nutrition इन एनिमल देखते हैं। सबसे all animal eat other living things. जो भी, जो भी एनिमल्स होते हैं वो क्या खाते हैं, लिविंग थिंग्स को, चीज़ें को खाते हैं। जैसे there are three types of animals. सबसे पहले आते हैं कार्निवोरियस। कार्निवोरस वो एनिमल्स होते हैं जो सिर्फ मीट खाते हैं, जो अदर एनिमल्स खाते हैं। हर्बीवेरियस वो लोग होते हैं जो सिर्फ प्लांट खाते हैं। ओमनीवेरियस वो जानवर होते हैं जो क्या खाते हैं, जो प्लांट को भी खाते हैं और जानवरों को भी खाते हैं, जो मीट भी खाते हैं और सब्ज़ी भी खाते हैं, उनको बोला जाता है ओमनीवोरियस। अच्छा, nutrition इन प्लांट। अच्छा, प्लांट कैसे फूड लेते हैं और अपना nutrition पूरा करते हैं, एनर्जी लेते हैं। तो इन, आ, हमने जानवरों को तो देखा वो ये ये चीज़ें खा के nutrition लेते हैं। इसे प्लांट्स कैसे लेते हैं? Plants food produce their own, plants अपना फूड खुद प्रोड्यूस करते हैं थ्रू फोटोसिंथेसिस, जैसे कि आपने देखा होगा। Plant need four things to carry out, चार चीज़ें चाहिए उनको अपने nutrition के लिए। सबसे पहले वाटर एंड मिनरल साल्ट, फिर कार्बन डाइऑक्साइड और energy from the sunlight. Photosynthesis के बारे में आगे हम डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे पहले देखेंगे हम nutrition इन एनिमल, एनिमल कैसे अपना nutrition लेते हैं। nutrition जैसे कि animal eat whenever they get opportunity, जब भी uh, मौका मिलता है जानवरों को वो खाते रहते हैं। जैसे कि सबसे पहले अगर देखें हम ओमनीवेरियस, ये हमने पीछे पढ़ा हर्बीवेरियस और कॉर्निवेरियस के बारे में, आगे देख लेते हैं। तो ये कैसे, जो इनका प्रोसेस होता है ये कैसे होता है। सबसे पहले देखते हैं हम nutrition in complex animal involves following. इसमें फॉलोइंग स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले वो इंजेक्शन करते हैं। वो क्या करते हैं, सबसे पहले फूड लेते हैं। They take, they intake food in called ingestion. जब वो फूड अपने मुंह में लेते हैं, method of ingestion taking food वो varies from animal to animal. तो अलग अलग तरीके, अलग अलग तरीके से फूड अपने मुंह में डालते हैं। सबसे फिर आता है डाइजेस्ट, मुंह में फूड लिया, इंजेक्शन, फिर डाइजेशन। अब क्या करते हैं, उसको चबाते हैं और अपने अंदर डाल देते हैं। The process of breaking down the complex component of food into smaller substance called digestion. फिर उन्होंने उसको तोड़ा और ब्रेक डाउन किया और डाइजेस्ट करने की कोशिश की। फिर क्या होता है, the process of digestion is different in human, इंसानों में डिफरेंट होता है, ग्रास ईटर में डिफरेंट होता है, एनिमल्स में और एम्बोबिया में डिफरेंट होता है। अच्छा, फिर क्या करते हैं, वो ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं। पहले उन्होंने इंजेक्शन किया, फूड डाला मुंह में, फिर डाइजेस्ट किया, उसे तोड़ा और फिर, फिर एब्जॉर्व किया। The process of passing digestive food into blood, फिर वो ब्लड में चले जाता है, वो जो खाना खा लेते हैं वो ब्लड की तरफ, वेसल की तरफ चले जाता है। Intestine is called as observation. फिर समझ लो ऑब्जर्वेशन हो गई। फिर एसिमिलेशन होने लगती है। The conversion of absorb food in complex substance such as proteins, vitamin required by body is called as assimilation. तो वो क्या होता है, वो प्रोटीन्स और विटामिन्स में तब्दील हो जाता है। फिर क्या होता है, एसिमिलेशन के बाद, in other word assimilation is the conversion of absorb food, nutrients in living tissues में, टिश्यूज में तब्दील हो जाता है। Through the process of assimilation our cells are supplied and oxygen और nutrition हमें मिलने लगता है। फिर लास्ट में होता है इजेक्शन। जब हम खा लेते हैं उसको बाहर भी निकालना होता है जानवरों को। Removal of waste material from body is called as ejection. The faecal matter is removed through the anus from time to time, anus से निकलता है time to time. Since the waste, waste of food left after digestion is also called as faeces, hence the process of egestion is also known as इसके डिफेकेशन भी कहा जाता है, जैसे बाहर निकालना। तो ये था प्रोसेस किस तरीके से जानवर फूड लेते हैं अपने अंदर। अब देखते हैं nutrition in Plants.
तो जैसे कि प्लांट्स में हमने देखा, प्लांट्स में भी ऑटोट्रॉप और हेटरोट्रॉप होते हैं। जैसे कि ऑटोट्रॉप वो प्लांट्स होते हैं जो अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, जैसे कि ऑल ग्रीन प्लांट्स। हेटरोट्रॉप वो प्लांट्स होते हैं जैसे कि ऑब्टेन nutrition फ्रॉम ऑटो, जो ऑटोट्रॉप से फूड लेते हैं, जो किसी पे डिपेंड होते हैं, किसी होस्ट पे डिपेंड, जैसे कि पैरस पैरास पैरासिटिक पैरासिटिक जिसकी ऑब्टेन nutrition फ्रॉम होस्ट, जैसे कि कॉस्क्यूटा। इस तरीके से सिम्बायोटिक, सिम्बायोटिक टू ऑर्गेनिज्म होते हैं शेयरिंग म्यूचुअल बेनिफिट, जैसे कि लाइकन्स। इस तरह से saprophytic obtain nutrition from dead and decaying organism, agaricious insectivorous feed और insect to obtain nitrogen, pitcher plant. आप इसे लिख सकते हैं कौन कौन से ऑटोट्रॉप और कौन कौन हेटरोट्रॉप प्लांट्स होते हैं। आगे देख लेते हैं गाइस nutrition ऑफ प्लांट। यही मैंने जैसे आपको बताया ऑटो ऑटोट्रॉप वो प्लांट्स हुए जो प्रिपेयर करते हैं अपना food through raw material. Heterotrophs हुए जैसे कि हर्बीवेरिया जो प्लांट खाते हैं, कॉर्निवेरिया जो मीट ईटर होते हैं, और omnivorous eat both plant and animal, जो मैंने आपको पीछे बताया। Can not prepare food from raw material, take food from the plants and animal. Heterotroph जो होते हैं वो प्लांट्स और एनिमल से फूड लेते हैं अपना। तो ये था प्लांट्स की डिवीजन। आगे देख लेते हैं फोटोसिंथेसिस के बारे में कि जो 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 प्लांट्स होते हैं वो फोटोसिंथेसिस भी अपना फूड बनाते हैं। जैसे कि द प्रोसेस फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस सूरज की रोशनी से पड़ती है उस पर वो फिर अपना अपना फूड अपने आप को एनर्जी लेते हैं और nutrition लेते हैं। जैसे कि the process by which green plants and some other organism use sunlight को यूज़ करते हैं to synthesize nutrients from carbon dioxide और वाटर से। Photosynthesis in plant generally involve the green pigment जिसे क्लोरो प्ली सेकंड कहते हैं, and generate oxygen as a by product. Carbon dioxide लेती है और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करती है, जिसको बोला जाता है फोटोसिंथेसिस। सूरज से लाइट आ रही है, आप देख सकते हैं, वो पड़ रही है पौधों पर, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है, क्लोरोप्लास्ट बन रहा है, वाटर इसको जड़ों से मिल रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है, तो इसे बोला जाता है photosynthesis. These are the plants which make their own food through photosynthesis. तो ये था गाइस हमारा आज का टॉपिक। हमने लगभग सभी पूरे चारों टॉपिक, Important Inventions, थोड़ी सी tricks भी बताई मैंने आपको, interesting factsabouthumanbody भी बताए जो कि बहुत नहीं पढ़ने आपको याद रखने, nutrition बताया मैंने प्लांट्स और एनिमल का, और diseases भी बताए, बैक्टीरियल, virus और protozoa डिजीज़ भी बताए। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा प्लीज़ इसे लाइक शेयर कीजिए और हमारे साथ बने रहिए। आगे हमने और ज़्यादा टॉपिक कंप्लीट करने और बने रहिए और शेयर करते जाइए। Thank you guys.
I have you.